तो इक्वेशन में आपके नंबर ऑफ सॉल्यूशंस होते हैं, और अगर इक्वल्स टू है वहां पे तो उसका मीनिंग है आपको बिग ब्रैकेट लगाना। तो वैसी inequalities को आप बोलते हैं स्ट्रिक्ट inequalities. जितना आप स्टेप्स लिखेंगे उतने ज्यादा आपको मार्क्स मिलेंगे स्कूल में। तो दोनों का डिफरेंस कम से कम 5 या 5 से बड़ा होना चाहिए। ये मीनिंग है सेकंड इक्वेशन का। पेन और पेंसिल तो रहेगा ही, तो पेंसिल से ड्रॉ करने के बाद पेन से आप शेडेड रीजन दिखा देना, क्योंकि जब y equals to x के लिए चेक करें आप 0, 0 नहीं चेक कर सकते, यानी कि मुझे लाइन के उस साइड सॉल्यूशन चाहिए। हेलो बच्चा लोग, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं आपका दिन अच्छा जा रहा होगा। अब आपने इतने चैप्टर्स देख लिए हैं तो समझ में आ रहा होगा कि रिवीजन कितनी जरूरी है, और जिन लोगों से वो चैप्टर कुछ मिस हो गए थे किसी भी कारणवश, अगर वो चीजें रह गई थी स्कूल में या आपके किसी भी इंस्टीट्यूट में, अब वो चीजें आपकी सारी की सारी कवर हो गई है। तो अब इतने बड़े बड़े चैप्टर्स के बाद आज हम एक छोटा सा टॉपिक लेके आए हैं, छोटा सा चैप्टर है linear inequalities. इजी है, स्कोरिंग है, 1 से 2 क्वेश्चन तो आते ही हैं एग्जाम में, और सच में आप इससे अपना इजीली स्कोर कर सकते हो। मैक्सिमम सारे क्वेश्चन एक टाइप के हैं, फिर भी जितनी भी वैरायटी हो सकती है मैं सारी आज कवर करूंगा और आपको समझाने की कोशिश करूंगा, जिससे आपका ये चैप्टर श्योर शॉट बन जाए। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। उससे पहले लास्ट क्लास में बेटा आपने क्या किया था, कॉम्प्लेक्स नंबर और क्वाड्रेटिक। काफी अच्छा चैप्टर है, कॉम्प्लेक्स नंबर थोड़ा टफ भी लगता है बच्चों को, लेकिन आशा करता हूं कि क्लास के बाद अब आपको वो ईजी लग रहा होगा। तो हमने क्या क्या पढ़ा था, कॉम्प्लेक्स नंबर की रिप्रेजेंटेशन पढ़ी थी कि कैसे स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखा जाता है। फिर उसके बाद एल्जेब्रा ऑफ कॉम्प्लेक्स नंबर की सर जब प्लस माइनस मल्टीप्लाई जो होता है, फिर डिवीजन में आता है तो कैसे हम कॉन्जुगेट का यूज करते हैं, हमने वो सब किया था। फिर आर्गेंड प्लेन में उसका रिप्रेजेंटेशन जैसे मॉड्यूलस और उसका एंगल आर्ग्यूमेंट हमने निकालना सीखा था। और लास्ट में क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो डायरेक्ट फॉर्मूला से आपको रूट्स निकालनी थी। इतनी चीजें करी थी और वो चैप्टर हमने अच्छे से कंप्लीट कर लिया था। आशा करता हूं कि आपने होमवर्क भी प्रॉब्लम्स भी कर लिए होंगे और अब कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, आज के इस चैप्टर में दो ही टॉपिक हैं, लिटरली बोला था छोटा सा टॉपिक है, दो ही टॉपिक हैं। एक तो solution of linear inequalities in one variable, जब एक ही वेरिएबल होगा, और inequalities का सॉल्यूशन जब दो वेरिएबल्स हो जाएंगे। तो यहाँ पे हम इनइक्वालिटी सिस्टम, इंटरवल सिस्टम, ये सब चीजें पढ़ने वाले हैं। ठीक है, कुछ बच्चों को शायद डिफिकल्ट लग सकता है, पर आज कोशिश करेंगे एकदम बेसिक से लेके जाऊंगा और पूरे आपके सारे क्वेश्चन कवर करते हुए चैप्टर को फिनिश करेंगे। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं linear inequalities. सर इनइक्वालिटी का मतलब क्या होता है पहले तो ये समझते हैं। इक्वल्स टू हम जानते हैं कि अगर कोई इक्वेशन दी हुई है आपका, समझ लीजिए अगर कोई इक्वेशन दी हुई है x square plus 2x plus 1 equals to 0, तो इक्वल्स आ गया तो यानी कि क्या हो गया, इक्वालिटी हो गई। तो ये इक्वेशन कहलाएगी। ये क्या कहलाएगी, इक्वेशन। तो इक्वेशन में आपके नंबर ऑफ सॉल्यूशंस होते हैं, एक होगा दो होगा, वो डिपेंड करेगा आपके पावर पे।
वहीं पे अगर इनइक्वालिटी आ जाए, यहीं पे अगर वो बोल दे x square plus 2x plus 1 less than और इक्वल्स टू 0 या ग्रेटर देन और इक्वल्स टू 0, तो ये अब आ गई आपकी इनइक्वालिटी, ये अब आ गई इनइक्वालिटी। तो ऐसे इक्वेशंस को इन इक्वेशंस बोलते हैं, ऐसे इक्वेशंस को इन इक्वेशंस बोलते हैं। अब यहां पे जो सॉल्यूशंस होता है वो इनफाइनाइट वैल्यूज भी आ सकता है, तो इसलिए जो सॉल्यूशंस होते हैं वो आपको इंटरवल्स में लिखने पड़ते हैं। अगर आपको सेट्स आपने पढ़ा था तो उसमें हमने पढ़े थे intervals, sir closed interval, open interval, half open half close, half open half close. मतलब जो आंसर होगा वो इस फॉर्म में होगा अगर आपके सॉल्यूशन रियल नंबर्स हैं या इंटीजर्स है, वो डिपेंड करता है क्वेश्चन के ऊपर जिसको हम कवर अप करेंगे। तो ये डिफरेंस होता है इक्वेशन और इन इक्वेशन के बीच में, ठीक है, इक्वेशन और इन इक्वेशन के बीच में। चलिए यहीं पे डेफिनेशन मैंने और लिख दी है, the statement involving variables and the sign of inequality, बार बार बोल रहा हूं, sign of inequality less than, greater than, less than और इक्वल्स टू, ग्रेटर देन और इक्वल्स टू, वैसे इक्वेशंस को हम बोलते हैं inequation and called as inequation और इनइक्वालिटी। यही चीज मैंने आपको समझाई थी, यहां पे मैंने डेफिनेशन में भी लिख दी है। चलिए एक छोटा सा चीज करते हैं। चलो अब ये तो हमें पता ही है सर 3 is greater than 2। अरे सर क्या बता रहे हो, ये तो हमें पता ही है 3 is greater than 2। तो क्या बेटा मैं ये लिख सकता हूं 3 ग्रेटर देन इक्वल्स टू 2? ये कैसे हो गया 3 ग्रेटर देन इक्वल्स टू 2? तो इसका लिटरल मीनिंग क्या होता है आज अपन पहले वो समझते हैं। जैसे हम बोल रहे हैं मुंह से, जैसा बोल रहे हैं इंग्लिश में ग्रेटर देन और इक्वल्स टू, यानी कि ये जो पार्ट है ये आपको दो पार्ट देता है, लेस देन और इक्वल्स टू। जैसे यहां पे हम बोले तो ये हो जाएगा 3 ग्रेटर देन 2 और 3 इक्वल्स टू 2, यानी कि यहां पे बीच में और है। तो सेट्स में हमने पढ़ा था कि और का मतलब क्या होता है बेटा, यूनियन। और का मतलब क्या होता है, यूनियन। या तो ये, या तो ये, मतलब ये दो इक्वेशंस बन गई अब आपकी। तो आपको एक एक करके दोनों को सॉल्व करना है। ये तो सर हमारा ट्रू है, हमें पता है कि 3 ग्रेटर देन 2 होता है, लेकिन 3 इक्वल्स टू 2 नहीं होता। तो दोनों को जब कंबाइन करोगे सॉल्यूशंस को तो ये आप लिख सकते हो, यानी कि मैं इसको लिख सकता हूं, ये वैलिड है, ये वैलिड है। तो ये होता है literal meaning of greater than equals to या लेस देन इक्वल्स टू, यानी उसके अंदर दो पार्ट्स हैं। और समझते हैं, सपोज करो क्वेश्चन आ गया x square less than और इक्वल्स टू 0, तो इसका मतलब हुआ सर दो इक्वेशन है, x square less than 0 और x square equals to 0। अब x square 0 से लेस तो हो नहीं सकता, क्योंकि सर एक स्क्वायर क्वांटिटी कभी भी नेगेटिव वैल्यू नहीं देगा, तो यहां से आपको कोई सॉल्यूशन नहीं आएगा। लेकिन x square 0 हो सकता है कब, जब x 0 है। तो जब ये क्वेश्चन आएगा तो आप इसका आंसर क्या लिखेंगे, x equals to 0 या x belongs to 0, एक वैल्यू।
ये लिटरल मीनिंग होता है ग्रेटर देन और इक्वल्स टू का। ठीक है, एक पार्ट तो ये हुआ। दूसरा पार्ट सर, कभी भी इनइक्वेशन में जब आपका आंसर इंटरवल्स में आ रहा है और अगर इक्वल्स टू है वहां पे, तो उसका मीनिंग है आपको बिग ब्रैकेट लगाना है, यानी कि क्लोज ब्रैकेट लगाना है, तो कॉर्नर वैल्यूज भी वहां पे इंक्लूडेड होंगी। ये आपका दूसरा मीनिंग होता है, ये आपका दूसरा मीनिंग होता है। यानी कि ये आपको समझ के रखना है कि जब भी ये आ जाए ग्रेटर देन इक्वल्स टू 0 या लेस देन इक्वल्स टू 0, तो इसका मतलब क्या है। और अगर सिर्फ ये आएगा तो इसमें आपको ओपन ब्रैकेट, ये आ जाएगा तो इसके अंदर क्लोज ब्रैकेट। ये दो चीजें आपको समझनी है कि इसका सर लिटरल मीनिंग क्या है और प्लस ब्रैकेट्स कौन से लगाने हैं। ठीक है, क्लियर है। पर ये सारी चीज तभी वैलिड है जब आपका एक ही वेरिएबल में आया। जब दो वेरिएबल में आएगा तो आप उसको इंटरवल सिस्टम में नहीं कर सकते, तब आपको वो ग्राफिकली ही शो करना पड़ता है, उसका सॉल्यूशन ग्राफिकली ही होता है। ठीक है, एक एक करके समझेंगे। नेक्स्ट, अब ये पूरा का पूरा कितने टाइप की इक्वेशन होती है, कैसी होती है, सब एग्जाम्पल के साथ यहाँ पे है। सबसे पहले होती है न्यूमेरिकल इनइक्वालिटी। सबसे पहले होगी numerical inequality. Inequalities which do not involve variable are called numerical inequalities. मतलब जहां पे कोई भी आपका वेरिएबल नहीं है। For example 3 is less than 7, 6 is greater than 5, 3 is greater than equals to 2, ये भी आप वहां पे एग्जाम्पल में लिख सकते हो। तो ये सब क्या कहलाएंगी बेटा? न्यूमेरिकल इनइक्वालिटी। ये सब क्या कहलाएगी? Numerical inequality. फिर literal inequality. Inequalities which involve variables are called literal inequalities. मतलब जहां पे वेरिएबल्स है उनको हम बोलते हैं लिटरल inequalities. जैसे x greater than equals to 4, y greater than 6, x minus y less than 0, ये सब कहलाएंगे बेटा आपकी लिटरल inequalities. थर्ड आ जाते हैं linear inequality. An equation of the form ax plus b less than 0 और this और this etcetera are known as linear inequalities. Simple शब्दों में अगर x की मतलब वेरिएबल एक है या दो है, लेकिन वहां पे जो पावर है वेरिएबल्स की वो सिंगल पावर है। वो क्या है? सिंगल पावर है, मतलब वहां पे x square x cube ये सब नहीं होना चाहिए, तो वो आपकी कहलाएंगी लीनियर इनइक्वालिटी। लीनियर समझिए आप, लीनियर इक्वेशन, लीनियर इनइक्वेशन, यानी कि पावर आपकी क्या होनी चाहिए? 1। जैसे कि यहाँ पे x plus 3 less than 0, 3x plus 2y greater than 7, ये सब क्या है बेटा? लीनियर इनइक्वालिटी है। तो हमें इसलिए चैप्टर का भी नाम है linear inequalities. हमें लीनियर ही पढ़ना है, हमें हायर पावर की inequalities नहीं पढ़नी है, हमें सिर्फ पावर 1 वाली ही पढ़नी है। फिर क्वाड्रेटिक, यानी कि अगर जब पावर 2 आ जाएगी तो उनको हम inequalities को हम बोलेंगे क्वाड्रेटिक inequalities. क्यूबिक जब पावर 3 आ जाएगी उस हिसाब से। पर हमको पढ़नी क्या है? लीनियर। तो आपको ये तीन समझनी है, न्यूमेरिकल इनइक्वालिटी, लिटरल, सारी की सारी inequalities फिर लिटरल हो जाती है जहां पे वेरिएबल आता है, और फिर लीनियर, उसके अंदर फिर पार्ट्स आ जाते हैं।
फिर strict inequality, inequalities involving the symbol greater than और less than are called strict inequality, यानी कि वहां पे इक्वल्स टू नहीं आएगा, तो वैसी इनइक्वालिटीज को आप बोलते हैं स्ट्रिक्ट इनइक्वालिटीज। वैसी इनइक्वालिटीज को हम बोलते हैं strict inequalities. X plus y greater than 5, y less than 0, ये कुछ एग्जाम्पल है आपके स्ट्रिक्ट इनइक्वालिटीज के, मतलब इक्वल्स टू साइन वहां पे नहीं आएगा बेटा, ठीक है, तो वो कहलाएंगी स्ट्रिक्ट इनइक्वालिटीज। लास्ट है आपका slack inequality. Inequality involving the symbol greater than equals to 0 और less than equals to 0 are called slack inequalities. वो आपकी क्या कहलाएंगी? स्लैक इनइक्वालिटीज, ठीक है। Example 4x plus 3y greater than 2, x less than equals to -4, ये सब टाइप की जो इनइक्वालिटीज हैं वो आपकी कहलाती हैं स्लैक इनइक्वालिटीज, ठीक है। स्ट्रिक्ट, स्लैक, लीनियर, ये आपके मेनली आपको याद रखनी है चीजें, ठीक है। यहां से हमने समझ लिया कि टाइप ऑफ इनइक्वालिटीज क्या क्या होती हैं। नेक्स्ट, अब रूल्स फॉर सॉल्विंग इनइक्वालिटीज। तो रूल्स क्या है सर? सबसे पहले सेम नंबर और expression may be added to और subtracted from both the sides of inequality without affecting the sign of inequality. मतलब कि अगर आप दोनों साइड, इनइक्वालिटी के दोनों साइड कोई भी सेम नंबर ऐड या सब्ट्रैक्ट करोगे तो साइन चेंज नहीं होता, तो साइन चेंज नहीं होता। सपोज करते हैं a and b are positive numbers, suppose कर लो ये पॉजिटिव नंबर है, तो अगर a greater than b है then a plus और माइनस k is plus और माइनस k, मतलब साइन चेंज नहीं होगा। मैंने दोनों साइड एक ही क्वांटिटी को ऐड सब्ट्रैक्ट किया है तो साइन चेंज नहीं होगा, इनइक्वालिटी का साइन सेम रहेगा, इनइक्वालिटी का साइन सेम रहेगा। Both side of inequality can be multiplied or divided by the same positive number without affecting. मतलब अगर मैं दोनों साइड अब k से मल्टीप्लाई कर दूं, ka और यहां पे kb, तो अगर ये पॉजिटिव है, अगर जो नंबर आप मल्टीप्लाई कर रहे हो या डिवाइड कर रहे हो वो पॉजिटिव है तो साइन चेंज नहीं होगा, साइन चेंज नहीं होगा। अब इसको बताने का भी एक सिंपल सा तरीका बेटा, कभी भी ना छोटा छोटा एग्जांपल ले लो, एकदम छोटा छोटा, जैसे कि सर 3 is greater than 2, चलो दोनों साइड पे 5 5 को ऐड करते हैं, 3 + 5 8, 2 + 5 7, देखो सर अभी भी सेम है साइन, अभी भी सेम है साइन। अब दोनों जगह पे चलो 2 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, 2 3 ज़ा 6, 2 2 ज़ा 4, अभी भी देखो साइन सेम है, साइन चेंज नहीं होगा। लेकिन if both the sides of it multiplied or divided by a negative number then the sign of inequality changes. मतलब सिर्फ एक ही शर्त पे या एक ही रूल पे साइन चेंज होगा अगर आप दोनों साइड पे नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई करोगे, अगर आप दोनों साइड पे नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई करोगे। यानी कि अगर अब मैंने k से मल्टीप्लाई किया और मुझे पता है कि k negative है तो साइन चेंज हो जाएगा, तो साइन चेंज हो जाएगा। जैसे कि यहां पे -3 से मल्टीप्लाई करते हैं, -3 into 3 -9, -3 into 2 -6। Sir अब -6 बड़ा है, अब -6 बड़ा है। तो तीन बेसिक से रूल है सर, अगर आप कोई भी नंबर दोनों साइड पे ऐड या सब्ट्रैक्ट करोगे तो साइन चेंज नहीं होगा। पॉजिटिव नंबर से मल्टीप्लाई करोगे दोनों साइड पे तो साइन चेंज तब भी नहीं होगा, लेकिन एक नेगेटिव नंबर से मल्टीप्लाई करोगे बोथ साइड पे तो साइन चेंज हो जाएगा, साइन चेंज हो जाएगा। तो सॉल्व करते वक्त हमें ये सब चीजों को ध्यान में रखना है, इन रूल्स को आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए अब graphical solution of linear inequalities in two variables. तो सर अभी मैंने बोला जब वन वेरिएबल होता है तो आप उसको मतलब नंबर लाइन सिस्टम से या किसी भी तरीके से आप कर सकते हो, लेकिन जब दो वेरिएबल आ जाएगा तो आपका तब वो जो सॉल्यूशन है वो सिर्फ ग्राफी तरीके से होगा, वो आपको सिर्फ ग्राफ के तरीके से ही होगा, ठीक है। उसको कैसे करना है मैं एग्जाम्पल के थ्रू और आपको बताऊंगा। तो दोनों में से एक साइड आपका सॉल्यूशन होगा, ये जैसे लोअर हाफ है ये अपर हाफ है, तो इन दोनों में से एक ही साइड आपका सॉल्यूशन होगा। वैसे अगर कोई लाइन पैरेलल आप ड्रॉ कर रहे हो तो उसमें भी कोई भी एक साइड ही सॉल्यूशन होगा। वो कैसे पता करना है क्वेश्चन के साथ मैं आपको अच्छे से बताऊंगा। चलिए now graphical solution of linear inequalities in two variables. तो सर जब दो वेरिएबल्स हैं तब आपका सॉल्यूशन हम कैसे करेंगे उसके बारे में बताया गया है, तो इसको हम लोग कंटिन्यू करेंगे। तो the region containing all the solution of inequality is called the solution region. तो हम एक नॉर्मल सा ग्राफ बनाते हैं, आपका एग्जाम में भी अगर दो वेरिएबल आएगा तो एक ग्राफ पेपर दिया जाएगा, वहां पे आप स्केल की मदद से, मतलब स्केल वहां पे 1 सेंटीमीटर का रहता है, उसी स्केल से आप एक्स एक्सिस वाई एक्सिस खींचते हैं। फिर in order to identify the half plane represented by the inequality, it is just sufficient to take any point not on the line and check whether it is satisfying the inequality or not. मतलब वो लाइन ड्रॉ करने के बाद, जो भी आपकी इनइक्वालिटी है वो लाइन ड्रॉ करने के बाद आप दोनों साइड में से कोई भी एक पॉइंट ले लो, आप दोनों साइड में से कोई भी एक पॉइंट ले लो, उसको इनइक्वालिटी में पुटअप करके देखो, अगर वो उसको सेटिस्फाई कर रहा है तो वो रीजन आपका आंसर होगा, अगर वो उसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा है तो अपोजिट रीजन आपका आंसर होगा। सिंपल। अगर वो रीजन सेटिस्फाई कर रहा है तो वो आपका आंसर हो जाएगा, अगर वो नहीं कर रहा है इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई तो उसका अपोजिट रीजन आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है? बाकी एग्जाम्पल करते वक्त हम और समझेंगे, ठीक है।
If an inequality is of type ax plus by greater than c or this, then the point on the line are also included in the solution region. So draw the dark line in the solution region. अगर equals to का साइन आ जाएगा तो वो लाइन वाले पॉइंट्स भी उसको सेटिस्फाई करेंगे, तो वो लाइन वाले पॉइंट भी सेटिस्फाई करेंगे। बस ये एक पॉइंट आपको और ध्यान में रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, अब algebraic solution of linear inequalities in one variable and their graphical representation. एक एक करके चलेंगे। अभी तक हमने बस समझ लिया कि सर inequalities क्या होती हैं, उसके टाइप्स क्या होते हैं, वन वेरिएबल आएगा तो उसका सॉल्यूशन कैसे होगा, टू वेरिएबल्स आएगा तो उसका सॉल्यूशन कैसे होगा, वो हमने समझ लिया। बाकी क्वेश्चन के थ्रू मैं और एक बार आपको रिवाइज कराऊंगा। अब एक एक करके हम सॉल्व करेंगे। सबसे पहले आता है algebraic solution of linear inequalities in one variable, जब आपके पास एक ही वेरिएबल है, ठीक है। जैसे कि यहां पे दिया हुआ है solve 5x minus 3 less than 7 when x is an integer, x is a real number। दो केस है सर आपके पास, हमारे पास दो केसेस हैं, ठीक है। एक एक करके सॉल्व करेंगे। तो आपको इनइक्वालिटी दी हुई है 5x minus 3 less than 7। तो जो ट्रांसपोज के रूल्स इक्वल्स टू में काम करते हैं वो सेम रूल्स यहाँ पे इनइक्वालिटी में भी काम करते हैं। यानी कि अगर कोई चीज माइनस में यहाँ पे तो उधर लेके जा सकता हूं, एक तरीका तो वो हुआ। दूसरा तरीका सर अभी हमने पढ़ा है कि हम सेम नंबर से दोनों साइड पे जब ऐड या सब्ट्रैक्ट करते हैं तो इनइक्वालिटी चेंज नहीं होती। तो बेसिकली मैं 3 को ऐड कर देता हूं बोथ साइड पे, मैं 3 को ऐड कर देता हूं बोथ साइड पे, जिससे कैंसिल हो जाए, क्योंकि मुझे x की वैल्यूज चाहिए। तो आपको एक साइड पे सिर्फ और सिर्फ x रहना चाहिए, बाकी सारी चीजें दूसरी साइड पे होनी चाहिए। ये रूल होता है वन वेरिएबल में, एक साइड पे सिर्फ और सिर्फ x की चीजें और बाकी जो भी कांस्टेंट्स बच रहे हैं उन सबको आपको दूसरी साइड पे लेके जाना है। तो अब ये क्या हो गया, 5x less than 7 plus 3 10। अब अगर मैं एक पॉजिटिव नंबर से डिवाइड करूं तो साइन चेंज नहीं होता, तो 5 से डिवाइड कर दीजिए, 5x by 5 10 by 5। तो देखो हम रूल से हिसाब से चल रहे हैं, हम लोग रूल के हिसाब से चल रहे हैं। तो यहाँ पे 5 5 कैंसिल हो गया, 5 1 जा 2 जा, तो आंसर हो जाएगा x is less than 2। Answer हो जाएगा x less than 2। इतना करने के बाद अब आप देखोगे पहला चीज दिया हुआ है sir x belongs to integer, तो 2 से कम इंटीजर कौन कौन से होते हैं सर, 1 होता है, 0 होता है, -1 -2। तो इसको आप कैसे लिखोगे, x is equals to curly bracket, फिर 1 0 -1 -2 -3 dot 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 का मतलब है कि अब आंसर चेकर को पता है कि हाँ अब -4 -5 सारे इंटीजर्स आपने इंक्लूड कर दिए हैं। ये तरीका हो गया बस आंसर सर। दूसरा आंसर, जब x belongs to real number है, तो रियल नंबर है तो आप ऐसे ग्राफ से दिखा सकते हो। ग्राफ इन the sense, जब सिंगल वेरिएबल में ग्राफिकल सॉल्यूशन बोलता है तो x axis तो एक स्ट्रेट लाइन है ना सर, तो आप बस एक स्ट्रेट लाइन बनाएंगे, माइनस इंफिनिटी प्लस इंफिनिटी, भाई नेगेटिव से पॉजिटिव हम जाते हैं। जो भी आपकी वैल्यू आई है सिर्फ उसको प्लॉट करो, सिर्फ उसको प्लॉट करो। ऐसा नहीं है कि आपको बाकी सारे नंबर 0, नेगेटिव, पॉजिटिव सब प्लॉट करना है, नहीं, जो भी आपका आंसर है वो। अब मुझे चाहिए 2 से लेस, तो यानी कि ये वाला पार्ट। अब अगर वहां पे इक्वल्स टू होता तो 2 भी इंक्लूड होता, लेकिन इक्वल्स टू नहीं है तो यहां पे आप ऐसे वैकेंसी, इसको हम बोलते हैं वैकेंसी या वेकेंट डॉट वैकेंसी। तो इसका मतलब है कि सर 2 से लेस जा रहा है लेकिन 2 इंक्लूडेड नहीं है। तो अब इस आंसर को हम कैसे लिखेंगे, इंक्रीजिंग से इंक्रीजिंग ऑर्डर में हम लिखते हैं, तो माइनस इंफिनिटी से 2, इंफिनिटी हमेशा ओपन रहेगा, 2 क्लोज नहीं है, तो ये आपका आंसर हो गया। तो पहले हम ऐसे एक्सप्लेन करेंगे, फिर फर्स्ट सेकंड, इस तरीके से ग्राफिकल सॉल्यूशन भी वो हो गया आपका। देख लीजिए आप लोग, पूरी स्क्रीन आपके सामने है, एकदम सिंपल स्कोरिंग, कुछ भी ज्यादा इसमें घबराने वाली बात नहीं है, ठीक है। और क्वेश्चन करते हैं। Solve 3x plus 8 greater than 2 when x is an integer, x is a real number। ठीक है सर, इसको भी वैसे ही 3x plus 8 greater than 2, तो 8 को उधर मैं ले जाऊंगा तो ये हो जाएगा 2 minus 8, 3x greater than minus 6, x greater than minus 6 by 3, और मतलब मैं अब 3 से दोनों साइड पे डिवाइड कर रहा हूं, तो माइनस 6 बाई 3 आपको दे देगा माइनस 2। ये आपका आंसर बन गया। अब फर्स्ट पार्ट जब बोल रहा है कि x integer है, तो x की वैल्यूज क्या क्या हो जाएंगी बेटा, माइनस 2 से बड़ी, इंक्लूडेड नहीं है, तो वो होंगी -1 0 1 2 3 dot dot dot. Answer, ये आपका आंसर है। Second, x belongs to real number, तो आप हम नंबर लाइन बनाएंगे, माइनस इंफिनिटी प्लस इंफिनिटी, जो आपकी वैल्यू आई है सिर्फ उसी को आप प्लॉट करोगे, प्लॉट इन the sense उसी को आप यहां पे रखोगे। अब ये ओपन है तो यहां तक, तो आंसर हो जाएगा -2 से इंफिनिटी, दोनों ओपन। इतना सिंपल है सर, मतलब मिनटों में सॉल्व हो जाएगा, ज्यादा कुछ कर घबराने वाली बात नहीं होती है, मिनटों में आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, क्लियर है। और क्वेश्चंस करते हैं। अब देखो सर, ऐसा कुछ आ गया, सॉल्व the inequality, सिर्फ हमें बोल रहा है सॉल्व the inequality, यानी कि अब यहां पे x belongs to R ही है, अगर ये बोल रहा है सॉल्व the inequality तो वो आपको लेके चलना है कि x belongs to R। जब कुछ भी मेंशन नहीं है तो यानी कि हम सारी की सारी रियल नंबर्स लेंगे, ठीक है। अब बस बोर्ड मास हमने पढ़ा था, पहले ब्रैकेट ऑफ करेंगे तो 3 2 6 minus 3x greater than equals to 2 1 2 minus 2x। तो x के टर्म्स को एक साइड पे ले जाते हैं, तो 2 को इधर लेके आएंगे तो -2 हो जाएगा और -3x को उधर लेके जाएंगे तो +3x हो जाएगा। तो 3x minus 2x, x बचा लेस देन इक्वल्स टू 4। ये आपका आंसर बन गया, ये आपका आंसर बन गया। तो ग्राफिकली माइनस इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी, यहाँ पे आ जाएगा 4। तो अब देखो ये 4 पे इंक्लूडेड है, तो देखो मैंने क्या किया है, फील्ड डॉट वहां पे कर दिया है। फील्ड डॉट का मतलब क्या हुआ, 4 इंक्लूडेड है। तो आंसर हम लिखेंगे x belongs to minus infinity से लेके 4, माइनस इन्फिनिटी ओपन, 4 क्लोज्ड। तो ये क्लोज सिंबल तभी आएगा जब यहां पे इक्वल्स टू है, जब ये एक स्लैक इनइक्वालिटी है। पर इन्फिनिटी हमेशा ओपन रहेगा, तो आपको इन्फिनिटी के बारे में नहीं सोचना है, इन्फिनिटी के बारे में नहीं सोचना है, ठीक है। माइनस इन्फिनिटी से लेके 4, इस तरीके से सॉल्व होगा, एकदम सिंपल है, राइट। चलिए अब सर डिवीजन में भी आ गया तो घबरा जाएंगे नहीं। अब हम यहां पे क्या कर सकते हैं सर, आप 5 से मल्टीप्लाई कर दो, फिर 3 से मल्टीप्लाई कर दो, या क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्योंकि पॉजिटिव है तो अगर एक पॉजिटिव नंबर को उधर लेके जाऊंगा तो भी साइन चेंज नहीं होगा। जो इक्वल्स टू के नॉर्मल रूल्स हैं वो सब आप अप्लाई कर सकते हो, सिर्फ और सिर्फ नेगेटिव नंबर से बचना है। तो ये उधर जा जाएगा, ये हो जाएगा 3 3 ज़ा 9, x minus 2 less than equals to 5 5 ज़ा 25, 2 minus x। Simple, पहला स्टेप क्रॉस मल्टीप्लाई। अब ब्रैकेट ओपन कर देंगे, 9x minus 9 2 ज़ा 18, 25 2 ज़ा 50 माइनस 25x। अब 25x को यहाँ पे लेके आ जाओ, तो 9x plus 25x less than 50 plus 18, तो 9 प्लस 25 34x हो जाएगा, फिर ये हो जाएगा 68। तो x अब 34 को उधर लेके जाएंगे तो 68 बाय 34, ये आपका बन जाएगा 2, 34 2 ज़ा 68। तो ये आ गया। तो डायरेक्टली अब मैं आंसर क्या लिख सकता हूं, माइनस इन्फिनिटी से 2, 2 पे अब क्लोज रहेगा। अगर ग्राफिकल देखना है तो आप नंबर लाइन बनाएंगे, माइनस इन्फिनिटी प्लस इन्फिनिटी 2, 2 से लेस चाहिए सर, 2 से मुझे लेस चाहिए। इस तरीके से ये सॉल्व हो गया, सिंपल।
ठीक है, सिंपल प्लस माइनस करना है बेटा, बस इनइक्वालिटी से डरना नहीं है। इनइक्वालिटी बस नेगेटिव नंबर जब आ जाए तो थोड़ा सा ध्यान देना है आपको, जब आपको ध्यान देना है बस, ठीक है। अब यहां पे देखिए सर इतना सारा है तो क्या डर जाएंगे? नहीं, सिंपल maths का रूल लगाइए और सॉल्व करिए। अगर आप यहां पे देखिए ये है 2x minus 1/3 greater than, LCM लेंगे यहाँ पे तो सर 5 4 LCM 20 हो जाएगा, 5 उधर जाएगा, 3x minus 2 minus 4 इधर आ जाएगा, इस तरीके से। चलो तो 2x minus 1/3, 5 3 ज़ा 15x, 5 2 ज़ा 10, माइनस 4 2 ज़ा 8, माइनस माइनस प्लस 4x by 20। अब इस 20 को मैं इधर ले जा सकता हूं, तो 20 इंटू 2x minus 1 और ये 3 इधर आ जाएगा, 15 प्लस 4 19x और ये हो जाएगा माइनस 18। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया, सिंपल maths के रूल्स। अब 20 into 2 40x minus 20 greater than, अब ये हो जाएगा सर 3 इंटू 9 27 और 2 3 1 2 57 x minus ये हो जाएगा आपका 54, ठीक है, 3 24 2 54। अब इसको उधर ले जाओ और इसको यहां पे लेके आ जाते हैं, तो 54 माइनस 20 ग्रेटर देन 57x minus 40x, ठीक है। तो 54 माइनस 20 यहाँ पे बचेगा आपका 34 ग्रेटर देन और इक्वल्स टू 57 माइनस 40 आपको मिल जाएगा 17x। तो x less than 2 आ जाएगा आपका, क्योंकि 34 बाई 17 आपका 2 होता है, सिंपल। तो आंसर क्या लिखेंगे हम, final answer, x belongs to minus infinity से 2, 2 क्लोज इंफिनिटी ओपन। तो आपको सिंपल जो maths में सॉल्व करते हो आप आ रहे हैं, आप देख सकते हैं वही सब करना है। एलसीएम लिए, बकायदा पूरा सॉल्व किए, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई किए और अवॉइड करा नेगेटिव। अब मैं 57 को भी इधर ले जा सकता था, पर वो क्या हो जाता, 40 माइनस 57 नेगेटिव हो जाता, तो इसलिए मैंने 40 को इधर लेके आया। तो अवॉइड करो, ट्राई करो कि नेगेटिव ना हो, उस तरीके से आप ट्रांसफॉर्मेशन करो तो आपका आंसर हमेशा करेक्ट आएगा, आपका आंसर हमेशा करेक्ट आएगा, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन करते हैं, solve the inequality x by 4 और ये, तो वापस एलसीएम लेंगे, x by 4 as it is, यहाँ पे 3 और 5 का एलसीएम 15, फिर 5 5 ज़ा 25x। मैं थोड़ा सा डायरेक्ट कर रहा हूँ बेटा, पर आप लोगों को एक एक स्टेप करना है, जितना आप स्टेप्स लिखेंगे उतने ज्यादा आपको मार्क्स मिलेंगे स्कूल में।
5 5 ज़ा 25 माइनस 5 2 ज़ा 10 माइनस 3 7 ज़ा 21x minus minus plus हो जाएगा, 3 3 ज़ा 9। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो 15x 4, 25 माइनस 21 सर 4x दे देगा और माइनस 10 प्लस 9 माइनस 1 दे देगा, सिंपल। तो 15x 4 4 ज़ा 16x minus 4। अब 15 को मैं वहां लेके जाऊंगा तो माइनस 4 आके इधर प्लस हो जाएगा और ये 16x minus 15x, तो x greater than 4 हो जाएगा, x greater than, क्योंकि इधर लेके आ गया ना सर मैं x को, मैं तो x greater than जैसे यहाँ पे था, जब ये तो x less than था, तो x greater than 4 यानी कि x belongs to 4 से प्लस इंफिनिटी तक। कभी भी डाउट हो सिंपल सा एक नंबर लाइन बना लेंगे, माइनस इंफिनिटी प्लस इंफिनिटी 4। मुझे चाहिए x greater than 4 यानी कि 4 से बड़ा, पर 4 इंक्लूडेड नहीं है तो ओपन डॉट, तो आंसर हो जाएगा 4 से इंफिनिटी। इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। सिंपल है सर, स्कोरिंग है, बार बार मैं आपको बोल रहा हूं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब इसके अंदर क्वेश्चन आते हैं वर्ड प्रॉब्लम्स भी, कि वर्ड प्रॉब्लम भी आ सकता है सर, आपके एनसीईआरटी में भी गिवन है, तो वर्ड प्रॉब्लम्स में आप कैसे डील करेंगे। तो वर्ड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बेटा मैं यही बोलूंगा कि पहले क्वेश्चन को एक एक करके जो बोल रहा है, एक एक स्टेटमेंट, आप एक एक स्टेटमेंट को पकड़िए और फिर आप डिसाइड करिए। जैसे कि यहाँ पे to receive grade A in a course one must obtain an average of 90 marks और मोर, मतलब एवरेज। तो सर एवरेज क्या होता है? Sum of all the values divided by number of values. अगर मैं एवरेज का एग्जांपल बोलूं या मीन बोल लीजिए या एवरेज बोल लीजिए, sum of all values divided by number of values, ये होता है। चलो अब बोल रहा है कि to obtain an average of 90 marks और more in 5 examinations each of 100 marks, यानी कि नंबर ऑफ वैल्यूज तो 5 है सर, नंबर ऑफ वैल्यूज 5 है। If Sunita marks in first 4 examinations are 87, 92, 94 and 95, यानी कि सर 4 मार्क्स गिवन है, सिर्फ एक मार्क्स गिवन नहीं है, एक मार्क्स गिवन नहीं है। Find minimum marks that Sunita must obtain in the fifth examination to get grade A in the course. तो उसको मिनिमम कितने मार्क्स चाहिए हमसे पूछ रहा है, तो उसको मिनिमम कितने मार्क्स चाहिए, तो यानी कि उस मार्क्स को हम क्या लेंगे, x लेंगे। तो आप लेंगे let fifth mark to be x। ठीक है, अब मुझे एवरेज चाहिए 90 या 90 से ज्यादा, मतलब 90 भी चलेगा। तो आपकी जो चार वैल्यूज है वो है 87 plus 92 plus 94 plus 95 plus x। ये आपकी पांच वैल्यूज हो गई। इन पांच वैल्यू का मीन डिवाइडेड बाय 5 होगा। इसकी जो वैल्यू है वो बोल रहा है 90, तो यानी कि इक्वल्स या 90 से ज्यादा, तो ग्रेटर देन और इक्वल्स टू 90। इसको हम बोलते हैं अकॉर्डिंग टू कंडीशन या अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। तो आप यहां पे लिखेंगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। लो, बन गई आपकी लीनियर इनइक्वालिटी। अब बस सॉल्व कर देना है। तो वो बस स्टेटमेंट बड़ी दिखेगी लेकिन अल्टीमेटली वो इजी ही रहेगा। अब इसको सॉल्व कर दीजिए, 5 को उधर ले जा सकते हैं तो ये हो जाएगा 5 9 ज़ा 45। यहाँ पे आप ऐड कर लो 7 प्लस 2 9, 9 प्लस 9 18, 1, तो 10, 10 प्लस 18 आपका हो जाएगा 28, 28 प्लस 8, 28 प्लस 8 हो जाएगा आपका 36। सो 368, 28 प्लस 8 36। तो x greater than 450 minus 368, तो x greater than, sir minus कर दीजिए, ये कितना हो जाएगा sir 270, 30 and 50 is 80, so 82, ये आपका हो जाएगा 82, 270 या तो यानी कि जो फिफ्थ मार्क है वो 82 या 82 से ज्यादा होने चाहिए, पर मैक्सिमम मार्क्स 100 है तो आप सिर्फ ये लिखोगे तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। आपको फिर क्या लिखना पड़ेगा, 10 x belongs to 82 to 100, both closed, both closed, क्योंकि 82 पे क्लोज्ड है, तो या तो वो 82 हो सकता है या 82 से बड़ा कब तक, 100 तक हो सकता है। तो ये आपका फाइनल आंसर होगा, ये आपका फाइनल आंसर होगा। अगर आप सिर्फ ये छोड़ेंगे तो ये गलत हो जाएगा सर। क्यों? क्योंकि सर 82 के बाद तो 105 भी होता है, 110 भी होता है, लेकिन जब पता है कि मैक्सिमम मार्क्स 100 है तो आपको उसी तक स्टॉप कर देना है, उसी तक स्टॉप कर देना है। एक बार देख लीजिए, एकदम सिंपल सवाल था, कैसे मीन ऑफ या मार्क्स का हमने पहले निकाला और उसके बाद उसको ऐसे किया। ठीक है, एक आध क्वेश्चन और करते हैं। ये क्वेश्चन मुझे थोड़ा सा डिफिकल्ट भी लगता है और एक अच्छा क्वेश्चन मैं बोलूंगा इसको, मैं मतलब क्योंकि समझने के लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है। अब यहाँ पे देखिए, a man wants to cut 3 lengths from a single piece of board of length 91 centimeter। यानी सर उसके पास एक 91 सेंटीमीटर का बोर्ड है, उससे उसको 3 लेंथ निकालनी है, उससे उसको 3 लेंथ निकालनी है। जरूरी नहीं कि पूरी 91 यूज कर रहा है, करेक्ट। चलिए आगे बढ़ते हैं। The second length is to be 3 centimeter longer than the shortest and the third length is to be twice as long as the shortest. मतलब जो बची हुई दोनों लेंथ है उसको शॉर्टेस्ट से कंपेयर किया जा रहा है, उसको शॉर्टेस्ट से कंपेयर किया जा रहा है। तो हम शॉर्टेस्ट लेंथ को x ले लेते हैं। Let shortest length be x, ठीक है। अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या बोल रहा है, the second length is to be 3 centimetre longer than the shortest, यानी कि आपकी जो सेकेंड लेंथ होगी, सेकेंड लेंथ वो हो जाएगी x plus 3, 3 centimetre longer, and the third length is to be twice as long as the shortest, और जो आपकी थर्ड लेंथ होगी वो ट्वाइस हो जाएगी। समझे पहले इतना पार्ट? देखो मैंने क्या किया है, क्वेश्चन को समझ के एक एक करके, मैं पूरा क्वेश्चन रीड नहीं किया, एक लाइन पढ़ा, उसके अकॉर्डिंग मैंने क्या समझा मैंने वो नोट डाउन किया, और फिर देखा कि किस चीज को एक्स लेना हमारे लिए फिजिबल था या इजी था। तो मेरे पास अब तीनों लेंथ आ गई एक्स के फॉर्म में। अब what are the possible lengths of the shortest board if the third piece is to be at least 5 centimeter longer than the second? अब यहां पे सर दो चीजें हैं। पहली तो ये जो तीनों लेंथ है इसका सम 91 या 91 से कम होना चाहिए। तो इक्वेशन 1 आपकी क्या बनेगी, equation 1 x plus x plus 3 plus 2x should be less than और इक्वल्स टू 91। या तो वो 91 हो सकती है या उससे कम हो सकती है। उससे कम में भी तो चलो सर मेरा काम 80 सेंटीमीटर में ही हो गया तो मैंने वो कर दिया, ये आपकी इक्वेशन 1 हो जाएगी। दूसरी क्या बोल रहा है, possible length if the shortest board of the third piece is to be at least 5 centimeter longer than the second third board if the third piece मेरा क्या है 2x, तो इक्वेशन 2 आपकी क्या बनेगी, इक्वेशन 2 आपकी क्या बनेगी, third piece is to be at least 5 centimeter longer than the second. Third piece है मेरा 2x should be at least 5 centimeter longer, मतलब कम से कम 5 सेंटीमीटर उससे वो लॉन्गर होना चाहिए। तो सर सेकंड पीस क्या है, माइनस x plus 3, यानी कि दोनों का डिफरेंस भाई शॉर्टर मतलब क्या बोल रहा है 5 सेंटीमीटर लॉन्गर, मतलब सेकंड पीस से वो कम से कम 5 सेंटीमीटर लॉन्गर होना चाहिए।
एटलीस्ट का मतलब मिनिमम, मिनिमम 5 सेंटीमीटर से बड़ा होना चाहिए। मतलब ये दोनों का डिफरेंस जो है भाई, अगर एक 10 है तो दूसरा जो सेकंड है वो 5 ही होना चाहिए या उससे ज्यादा हो सकता है। मतलब पहला वाला 11 हो सकता है, 12 हो सकता है, तो दोनों का डिफरेंस कम से कम 5 या 5 से बड़ा होना चाहिए। ये मीनिंग है सेकंड इक्वेशन का। इसलिए मैंने बोला था ये दोनों क्वेश्चन अच्छा है क्योंकि यहाँ पे दो इक्वेशंस बन रही हैं। अब आपको दोनों को सॉल्व करना है। जैसे यहाँ पे x plus x तो ये हो जाएगा sir 4x less than 91 minus 3 आपका हो जाएगा 88, तो x आपका हो जाएगा 4 से डिवाइड करेंगे 22, यानी कि जो x है, जो शॉर्टेस्ट बोर्ड है वो 22 या 22 से कम होना चाहिए, पहली चीज। अब यहां पे देख लेते हैं 2x minus x, x हो जाएगा ग्रेटर देन, ये माइनस से उधर जाएगा 8, या तो वो 8 से बड़ा होना चाहिए तब सॉल्व करेगा, या 22 से छोटा होना चाहिए। तो इन दोनों को जब आप कंबाइन करेंगे तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, x belongs to 8 से लेके 22 क्लोज। यानी कि जो शॉर्टेस्ट बोर्ड है वो या तो 8 या 22, इन दोनों में से बीच की आंसर होनी चाहिए। इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। तो यहाँ पे दो इक्वेशन बन गई सर, इसलिए एक अच्छा क्वेश्चन है, पर आपको ब्रेक करना है, क्वेश्चन ब्रेक करना सीखना है कि जो जो स्टेटमेंट दी हुई है उसको आप एक एक करके ब्रेक करिए और आंसर निकालिए। ठीक है, आशा करता हूं समझ में आया होगा और अब आपको थोड़ा बहुत कॉन्फिडेंस आ गया होगा। सिंगल वेरिएबल इतना ही है, इतना ही इजी होता है। ठीक है, बस आपको सॉल्व करना है, इंटीजर बोल रहा है, रियल नंबर बोल रहा है, इंटरवल बनाने हैं और या तो फिर वर्ड प्रॉब्लम है। ये आपका पहला पार्ट है इस चैप्टर का इन वन वेरिएबल। ठीक है, अब इसके बाद अपन स्टार्ट करते हैं जब टू वेरिएबल में, तो वहां पे जब हम ग्राफिकल सॉल्यूशन करते हैं, तो अब आ जाते हैं हम टू वेरिएबल्स पे। तो सर टू वेरिएबल्स के लिए हम क्या करेंगे, graphical solution of linear inequalities in two variables. इसमें तो सर ग्राफिकल ही आपको सॉल्यूशन करना है, आपको ग्राफ पेपर पे पूरा प्लॉट करके फिर डॉट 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 या उसको शेड करके आपको बताना है। तो इसके अंदर हमने क्या सीखा था, सपोज करते हैं कोई भी लाइन दी हुई है, सपोज कर लीजिए आपको लाइन दी हुई है 2x minus y greater than और इक्वल्स टू 4, ये दी हुई है। ठीक है, तो किसी भी लाइन को पहले तो प्लॉट करने के लिए हम क्या करते हैं, आपको सिस्टम दिया हुआ है, ठीक है, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस आप बना लीजिए। तो सर एक थोड़ी देर के लिए रफ में ऐसा ही एक बार इनइक्वालिटी को भूल जाइए, 2x minus y equals to 4 ये हो जाएगा। अब आप क्या करो, एक एक करके जीरो करो। x को जीरो करूंगा तो सर x zero करूंगा तो y हो जाएगा -4, फिर y को जीरो करूंगा तो x हो जाएगा 2। तो सर मुझे दो पॉइंट मिल गए, और maths में या कहीं पे भी एक दो पॉइंट से सिर्फ एक ही स्ट्रेट लाइन पास कर सकती है, एक ही स्ट्रेट लाइन पास कर सकती है। तो अब एक पॉइंट हम करेंगे 0, -4, तो सर यहां बने मान लेते हैं 0, -4 और दूसरा है 2, 0।
तो ये दो पॉइंट आ गए, इन दोनों को ज्वाइन कर दीजिए और फिर एक्सटेंड कर दीजिए। ये आपकी लाइन बन गई 2x minus y equals to 4। तो कोई भी स्ट्रेट लाइन प्लॉट करने का तरीका, सबसे इजी तरीका मैंने आपको बता दिया है। एक x को जीरो करो, y को जीरो करो, दो पॉइंट आएंगे, ज्वाइन कर दो, लाइन बन गई। अब सर हमें रीजन निकालना है, तो रीजन निकालने के लिए अब देखो दो प्लेन्स है, जैसे हमने पढ़ा था वहां पे भी, एक ये प्लेन है और एक ये साइड का प्लेन है। तो कोई भी एक पॉइंट ले लो, सबसे फेवरेट पॉइंट है सर ये 0, 0 ओरिजिन, इसको इसमें पुटअप करते हैं। Sir 0 minus 0, 0 is greater than 4, गलत है, 0 4 से बड़ा होता है क्या? नहीं सर। तो यानी कि ये मेरा रीजन नहीं है, उसका ऑपोजिट रीजन मेरा रीजन हो जाएगा। तो आप इसको शेड कर दोगे, आप इसको शेड कर दोगे, ये आपका आंसर हो गया, खत्म। इतना ही करना है सर, ये आपका आंसर हो जाएगा। लाइन बनाई, एक पॉइंट को इनइक्वालिटी में डाल के चेक किया, अगर वो सेटिस्फाई कर रहा है तो वो वाला रीजन होगा, सेटिस्फाई नहीं कर रहा है तो उसको अपोजिट रीजन होगा। That's it, simple है ना, सिंपल। चलिए क्वेश्चन करते हैं। जैसे कि यहाँ पे एकदम बेसिक से स्टार्ट करते हुए मैं जो भी 5 मार्कर क्वेश्चन हो सकता है, 6 मार्कर क्वेश्चन होता है, वो सारे डिस्कस करूंगा, जिससे आपको कॉन्फिडेंस आ जाए। Solve the following inequality in two dimensional plane, x plus y less than 5। तो पहले तो आप एक प्लेन बना लीजिए, ठीक है। अब यहां पे आ जाते हैं, तो एक बार के लिए मैं भूल जाऊंगा, एक बार के लिए मैं भूल जाऊंगा। x को 0 करा तो सर y 5 आया, y को 0 किया तो x 5 आया। तो एक पॉइंट हो गया आपका 0 5, 0 और एक पॉइंट हो जाएगा 0, 5। इन दोनों को आप ज्वाइन करिए, एक्सटेंड कर दीजिए, ये लाइन बन गई। अब कोई भी एक पॉइंट को चेक करते हैं, यहाँ पे 0, 0 रखो तो 0 plus 0 less than 5, yes sir 0 less than 5 होता है, यानी कि ये मेरा रीजन हो जाएगा, ये मेरा रीजन हो जाएगा, बस खत्म। अब यहीं पे अगर इक्वल्स टू होता तो आप इस लाइन को भी डार्क करते, इस लाइन को भी डार्क करते, या आप दूसरा कलर यूज कर सकते हो एग्जाम में, ज्यादा अच्छा है कि आप दूसरा कलर यूज कर लो। पेन और पेंसिल तो रहेगा ही, तो पेंसिल से ड्रॉ करने के बाद पेन से आप शेडेड रीजन दिखा देना। तो अगर इक्वल्स टू भी रहेगा तो लाइन को भी आप पेन से ब्लू कर दीजिएगा, खत्म। ये डिफरेंस होता है।
इतना सिंपल है यार, ज्यादा डिफिकल्ट है ही नहीं, मतलब फ्री के मार्क्स है बोल लीजिए। आगे बढ़ते हैं, सॉल्व the following. अब देखिए इक्वल्स टू 6 है। अब मैं यहाँ पे दूसरा पेन का यूज करूंगा जिससे आपको और समझ में आ जाए। तो सर सबसे पहले तो हमें लाइन बनानी है, तो 2x plus y equals to 6। x को 0 किया तो y 6 हो जाएगा, y को 0 किया तो x 3 हो जाएगा। तो एक पॉइंट होगा 3, 0 और एक पॉइंट हो जाएगा 0, 6। इन दोनों को ज्वाइन करिए, एक्सटेंड कर दीजिए इस तरीके से। अब मैं एक कलर चेंज कर लेता हूं, येलो कर लेता हूं। अगर मैं 0, 0 लेता हूं तो ये हो जाएगा sir 0 plus 0 greater than 6। Sir ये ट्रू नहीं है, यानी कि ये साइड का पॉइंट आपका आंसर नहीं है, वो साइड का पॉइंट आपका आंसर है। तो ये वाला रीजन आपका आंसर हो जाएगा। आप उसको दूसरे कलर से ऐसे कर देंगे, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे इक्वल्स टू भी है, तो इक्वल्स टू है तो ये जो लाइन है आप इसको भी कलर अप करेंगे, मतलब इसको भी आप इंक्लूडेड करेंगे। तो ये अब आपका आंसर है, सिंपल। इक्वल्स टू नहीं है तो सिर्फ लाइन को आप शेड नहीं करेंगे, बाकी का रीजन शेड कर देंगे। इक्वल्स टू है तो लाइन भी शेड करेंगे। इस तरीके से ये सॉल्व होता है, इस तरीके से ये सॉल्व होता है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। Solve the following inequalities graphically. वापस से वही है सर, -3x plus 2y। तो अब माइनस आ गया तो डरने की बात है क्या? नहीं सर, डरने की बात तो है ही नहीं। -3x plus 2y equals to -6। अगर x को 0 करूंगा तो y -6/2 आपको दे देगा -3। Y को 0 करूंगा तो x आपको दे देगा -6 बाई -3 2। तो एक पॉइंट हो जाएगा 2, 0 और एक पॉइंट हो जाएगा आपका 0, -3। इन दोनों को ज्वाइन करिए, एक्सटेंड कर दीजिए, सिंपल। पहला स्टेप यही है। अब एक पॉइंट चेक कर लेते हैं सर, 0 0 0 ग्रेटर देन -6 होता है क्या? हाँ सर होता है, यानी कि मेरा जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, ये साइड वाला हो जाएगा, मतलब जहां पे 0 है। कई बार आप बुक्स में देखेंगे एरो भी बना रहता है, तो आप एरो भी बना सकते हो, नहीं तो आप शेड भी कर सकते हो, डॉट भी कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो।
ठीक है, तो ये आपका आंसर हो जाएगा। पर यहां पे इक्वल्स टू है तो सर मैं फिर लाइन को भी डार्क करूंगा या कलर अप कर दूंगा, जो भी कलर मैं शेडिंग के लिए यूज कर रहा हूं। आपके पास स्केल रहेगा तो आप स्केल से एकदम इक्वल लाइन, मतलब ऐसा नहीं कि लाइन की इधर उधर जा रहा हो, वैसे आप कर सकते हो। तो इस तरीके से हम ये सॉल्व करते हैं। ठीक है, आशा करता हूं समझ में आ रहा होगा और लग रहा होगा बहुत सिंपल सा है। बिल्कुल है सर, बिल्कुल, ये वाला चैप्टर सच में सिंपल है। अब देखते हैं सर, एक से ज्यादा चीजें अब आएंगी, एक से ज्यादा इक्वेशन एक एक करके सॉल्व करेंगे। जैसे यहां पे दिया हुआ है x greater than -3, x greater than -3, ठीक है, ये आपका सिस्टम है। X sir x equals to, तो ड्रॉ करने के लिए ये हो गया x equals to -3 और y equals to -2, same है सिस्टम। ये नहीं है कि सर अलग थोड़ा सा क्वेश्चन ऐसा चेंज हो गया तो आप सिस्टम चेंज कर दिए, नहीं, एक ही रूल सब तरह के क्वेश्चन के लिए। X equals to -3, sir -3 यहाँ पे होता है, x की वैल्यू हर वैल्यू के लिए, तो ये लाइन स्ट्रेट लाइन बन जाएगी, ये आपकी बन गई x equals to -3। फिर y equals to -2, ठीक है सर, ये -2 है तो ये लाइन मेरी बन जाएगी y equals to -2। Sir अब रीजन कौन सा होगा? Common region. अब आपको दोनों का एक एक रीजन निकालना है और फिर उन दोनों का जो कॉमन रीजन होगा वो आपका सॉल्यूशन होगा। ठीक है, जैसे यहां पे अब सर पहले अगर मैं x की बात करूं, 0, 0 डाल दो यहाँ पे x greater than -3, तो 0 ग्रेटर देन -3 होता है, यस सर, यानी कि ये वाला रीजन मेरा आंसर होगा जहां पे 0 है, जहां पे 0 है, ये वाला रीजन मेरा आंसर होगा। ठीक है, सेकंड है sir y less than -2, sir ये वाली लाइन है, चलो दोबारा 0, 0 डाल देते हैं, ये पॉइंट है हमारा। तो सर 0 लेस देन -2 होता है क्या? नहीं होता सर, तो यानी कि मेरा नीचे वाला आंसर होगा। इसको अलग कलर से भी हम कर सकते हैं, पिंक ले लेते हैं, ये वाला। अब आपको वो रीजन लेना है जहां पे दोनों कलर होंगे, यानी कि पिंक और व्हाइट दोनों, तो उसको अब आप तीसरे कलर से कर सकते हो, तो ये आपका अब आंसर हो जाएगा। आप ऐसे करेंगे, ये आपका आंसर कहलाएगा, यानी कि y वाली लाइन से नीचे और x वाली लाइन के राइट में, ये आपका आंसर होगा। ना ही व्हाइट आपका आंसर है, ना ही पिंक आंसर है, येलो आपका आंसर होगा। और इक्वल्स टू नहीं था तो देखिए लाइन को मैंने नहीं वो किया है इस तरीके से। तो अगर एक से ज्यादा आ जाता है तो आप सबका इंडिविजुअल पहले सॉल्यूशन निकालते हैं और फिर मर्ज करके देखते हैं कि दोनों का कॉमन या तीनों का कॉमन या चार का कॉमन कौन सा सॉल्यूशन है।
पेपर आपको एक ही मिलेगा तो ग्राफ पेपर एक ही मिलेगा। तो मैं हमेशा ये बोलूंगा बच्चों को कि पहले रफ पे थोड़ा सा खुद से सॉल्व कर लें, फिर उसको फेयर एक ग्राफ पेपर पे फेयर बना के प्रॉपरली, क्योंकि आपको पता है कि कौन सा रीजन आपको मतलब वो करना है, कलर करना है, उस तरीके से आप कर लीजिए। ठीक है, ये आपका इस तरीके से होता है। बेसिक क्वेश्चन शुरुआत करी है, हम और अच्छे लेवल पे क्वेश्चन लेके जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे दो लाइनें आ गई सर, अब प्रॉपर दो लाइन है, 2x minus y greater than 1, x minus 2y less than -1। Method same है सर। अब थोड़ा सा हम अब क्या करेंगे, बड़ा स्ट्रे वो बनाएंगे। चलिए येलो से ही बना लेते हैं इस तरीके से। अब हमारे पास दो सिस्टम है, तो आप दो लाइन बना सकते हैं। पहली लाइन है 2x minus y equals to 1, line बनाने के लिए पहले इक्वल्स टू 1 लेना पड़ता है। और दूसरी लाइन है x minus 2y equals to -1, ये है। एक एक करके सॉल्व करेंगे। सर x को 0 किया तो y minus 1, y को 0 किया तो x हो गया हाफ। यहाँ पे x को 0 किया तो सर y हो जाएगा 1/2, -1 बाई -2, और y को 0 किया तो x हो जाएगा -1। तो सबसे पहले तो सर लाइन बना लीजिए। पहली लाइन के लिए सर 0, -1, ठीक है, और हाफ कॉमा 0, इन दोनों को ज्वाइन कर देंगे। ये आपकी पहली लाइन है, आप लाइन भी लिख सकते हैं 2x minus y greater than 1, मतलब लाइन ग्रेटर देन 1 नहीं है, रीजन होता है, तो आप इक्वल्स टू 1 लिख सकते हैं। फिर दूसरी लाइन है सर 0, हाफ, ठीक है, और -1, 0, -1, 0, ये बनेगा। तो ये कहीं पे जाके इंटरसेक्ट करेगा। ये सेम चीज 12th में एलपीपी लीनियर प्रोग्रामिंग में भी आपको मदद करेगी। वहां पे हमें ये इंटरसेक्शन पॉइंट भी निकालने पड़ते हैं। यहां पे आपको इंटरसेक्शन पॉइंट निकालने की जरूरत नहीं है, वहां पे हमें निकालने पड़ते हैं। अगर निकालना भी हो तो आपको दोनों को इक्वल्स करके चेक करना पड़ेगा, यानी कि दो इक्वेशन दो वेरिएबल, तो आपको सॉल्व करना पड़ेगा। जैसे मैं यहां से y की वैल्यू पुटअप कर सकता हूं 2x minus 1, तो x minus 2, y की वैल्यू क्या हो जाएगी 2x minus 1 equals to 1, तो x 2 2 ज़ा 4x plus 2 equals to 1, so minus 3x equals to minus 1, x is equals to 1/3। यानी कि ये कहाँ पे कट कर रहा है बेटा, 1/3 पे कट करेगा। ये कहाँ पे कट करेगा, 1/3 पे कट करेगा।
ठीक है, इस तरीके से ये सॉल्व होगा। मतलब मे बी लाइन की इक्वेशन वैसी नहीं बनी है, पर वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में जाके कट करेगा। अब हमें रीजन बनाना है, तो इसके लिए हम कलर ले लेते हैं सर, दूसरे दूसरे कलर ले लेते हैं। जैसे कि पहला कलर अगर हम बात करें, इसको एक बार हटा देते हैं। पहली लाइन की अगर मैं बात करूं तो ये वहां हमारी पहली लाइन थी, तो 0, 0 पुटअप करो सर, 0 0 0 ग्रेटर देन 1 होता है? नहीं होता, यानी कि इस लाइन से नीचे वाला जो हमारा पार्ट है वो सॉल्यूशन होगा, नीचे वाला जो पार्ट है वो सॉल्यूशन होगा, यानी कि यहाँ पे ये इस तरीके से। अब दूसरी लाइन में, ये जो ऊपर में बनी थी दूसरी line, 0 0 is less than -1, नहीं सर, तो यानी कि इस लाइन का भी ये वाला पार्ट नहीं, ऊपर वाला सॉल्यूशन होगा। तो यानी कि आपका कॉमन सॉल्यूशन क्या आ रहा है सर, वो जो एरो बन रही है वो आपका कॉमन सॉल्यूशन है, यानी कि ये पिंक में हम ले लेते हैं, आप इसको शेड कर देंगे, ये आपका सॉल्यूशन होगा। ये जो पूरा ऐसे जाएगा वो आपका सॉल्यूशन हो जाएगा। तो पिंक आपका सॉल्यूशन है, व्हाइट सिंगल लाइन से सॉल्यूशन है, उस हिसाब से आपको सॉल्व करना है। इस तरीके से आपको सॉल्व करना है, लाइन बाय लाइन, एक लाइन बनी, दूसरी लाइन बनी, और फिर उसके अकॉर्डिंग आपने सॉल्व किया। ठीक है, आशा करता हूं समझ में आ रहा होगा। एक एक करके आपको करना है। ठीक है, तो रफ में ऐसे मर्ज करने के बाद अब फिर फेयर में आप बाकायदा दो लाइन बनाइए, डायरेक्ट पॉइंट से मैच करिए, देखिए आपका इंटरसेक्शन पॉइंट सब कुछ बढ़िया से आएगा। स्केल से लाइन ड्रॉ करिए तो एकदम परफेक्ट डायग्राम आपका बन जाएगा। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पे सॉल्व the following system. अब तीन लाइनें दी हुई हैं sir, x plus y less than 9, y greater than x और x greater than 1। तो सर अब तीन लाइन आ गई, तो चाहे तीन लाइन आ जाए चाहे चार लाइन आ जाए, मेथड आपकी सेम है, एक एक करके आप सॉल्व करिए। Y equals to x, सबसे पहले तो सर ये समझो कि ये जो y equals to x होती है वो ओरिजिन से पास करती है, वो लाइन आपकी ओरिजिन से पास करती है, तो ये आपकी y equals to x हो जाएगी। ठीक है, दूसरी, पहले हम लाइन प्लॉट करते हैं हमेशा, पहले हम हमेशा लाइन को प्लॉट करते हैं। फिर x equals to 1, sir 1 यहाँ पे ले लेते हैं, तो ये हो जाएगी हमारी x equals to 1, ये लीजिए, ये लाइन भी हो गई। तीसरी लाइन बची सर बस, x plus y equals to 9, x को 0 किया तो y 9 हो जाएगा, y को 0 किया तो x भी 9 हो जाएगा। तो आप 9, 0 0, 9, ठीक है। अब ये स्केल से नहीं बना है तो इसलिए डायग्राम कुछ भी हो सकता है, पर आप जब स्केल से बनाएंगे, स्केल यूज करेंगे ग्राफ पेपर पे, तो परफेक्ट कटिंग वगैरह सब आएगा और आप मेजर करके पॉइंट्स भी निकाल सकते हो, मेजर करके पॉइंट्स भी निकाल सकते हो। अब हमें रीजन निकालना पड़ेगा। रीजन के लिए अपन कलर ले लेते हैं, इस बार चलो येलो ही लेते हैं। सबसे पहले y is greater than x, या पहले इस लाइन का ही ले लेते हैं। सर ये वाली लाइन थी 0, 0 डालो, 0 plus 0 less than 9, correct sir. तो यानी कि 0, 0 से मतलब हमारा रीजन है, तो इसके नीचे वाले, इसके नीचे वाला ये हो गया, ठीक है। अब ध्यान देना ये पॉइंट है 1, 0, क्योंकि जब y equals to x के लिए चेक करें, अब 0, 0 नहीं चेक कर सकते, तो कोई और पॉइंट, तो चलो 1, 0, तो y greater than x, तो 1, 0 यानी कि 0 ग्रेटर देन 1 होता है क्या? नहीं सर, 0 ग्रेटर देन 1 नहीं होता, यानी कि इसके ऊपर वाला रीजन, ये वाला रीजन हमारा आंसर नहीं होगा, इसके ऊपर वाला रीजन, यानी कि यहां पे ये, यहां पे ये, ऐसे हो जाएगा। अब तीसरा x greater than 1, यानी कि x 1 से बड़ी वैल्यूज, छोटी नहीं, 1 से बड़ी वैल्यूज, यानी कि ये साइड। तो सर तीनों पोर्शन कहां मिल रहे हैं? तीनों पोर्शन सिर्फ इस ट्रायंगल में ही मिल रहे हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा ये ट्रायंगल। इसको आप दूसरे कलर से करिएगा, रेड ले लेते हैं, तो ये आपका आंसर हो जाएगा ट्रायंगल। यहाँ पे छोटा बना है, मे बी आप जब डायग्राम बनाएंगे तो काफी बड़ा बनेगा, क्योंकि 0, 9 बहुत ऊपर जाएगा, ठीक है ना, 0, 9 बहुत ऊपर जाएगा, जैसे ये यहाँ पे आ जाएगा 1 9, तो ये ट्रायंगल काफी बड़ा बनेगा। तो इस तरीके से आपको करना है। अब यहाँ पे देखो बाकी दोनों लाइन पे इक्वल्स टू है, y equals to x पे नहीं है, तो ये वाली लाइन आप डार्क करोगे, ये वाली लाइन डार्क करोगे, बस y equals to x वाली लाइन डार्क नहीं होगी, इसको आपको ऐसे ही छोड़ देना है, सिर्फ y x वाली लाइन डार्क नहीं होगी। इस तरीके से आपको सॉल्व करना है।
इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। समझ में आ रहा है? एक एक लाइन हमने ड्रॉ करी, उसके बाद एक एक लाइन के हमने रीजन निकाले और फिर देखा जो कॉमन रीजन था उसको एक डिफरेंट कलर से आपको करना है, उसको आपको डिफरेंट कलर से करना है। तो इस तरीके से हम ग्राफिकल सॉल्यूशन करते हैं। ठीक है, और क्वेश्चन देखते हैं। अब यहां पे देखिए सर, 1 2 3, तीन लाइन है सर। ठीक है, यहां पे भी हमारे पास तीन लाइन है। चलिए, तीन लाइन है। पहली दो लाइन तो सिंपल, ये बाद वाली दो लाइन तो सिंपल है सर। y greater than 2, तो सर ये मेरी लाइन बनेगी y equals to 2, greater than 2 यानी कि ऊपर वाला पार्ट बनेगा। ठीक है ना, तो मैं हाथ ही हाथ यहाँ पे कलर अप भी कर सकता हूँ। y greater than 2 यानी कि y की वैल्यू 2 और 2 से बड़ी। फिर x greater than 1, sir इस बार थोड़ा सा छोटा ही ले लेते हैं, तो ये वाला लाइन हम ले लेते हैं, ये बन जाएगा x equals to 1 और ग्रेटर देन बोल रहा है तो यानी कि ये वाला पार्ट इस तरीके से ये हुआ। अब आ जाते हैं इस लाइन पे सर, ये लाइन क्या है, 5x plus 4y equals to 20। तो जब मैंने x को 0 किया तो y की वैल्यू हो जाएगी 5 और जब y को 0 करूंगा तो x की वैल्यू हो जाएगी 4। तो सर पहला पॉइंट 4, 0 एकदम एक्सट्रीम पे ले चलते हैं, 4, 0 और यहाँ पे 5, 0, 5, तो 2 तो यहाँ पे था ही, 0, 5, तो इसको इससे ज्वाइन करेंगे, एक्सटेंड कर देंगे, ये आपका बन गया। अब सर 0, 0 यहाँ पे पुटअप करो, तो sir 0 plus 0 is less than 20, correct, यानी कि उसके नीचे वाला लाइन आपका आंसर होगा, यानी कि ये वाला। तो यानी इस लाइन के ऊपर, इस लाइन के इस साइड और इसके नीचे, तो ये ट्रायंगल ही बना सर। तो वापस जो आपका आंसर है वो हो जाएगा ये ट्रायंगल। देखिए अब थोड़ा सा बड़ा बना क्योंकि मैंने डिस्टेंस बराबर लिया। तो स्केलिंग का इफेक्ट है सर, आप जब ग्राफ पे स्केल अच्छे से लेंगे, प्रॉपर स्केलिंग लेंगे, तो आपका जो रीजन है बहुत अच्छे से सूटेबली आएगा। और आप जब स्केल लेंगे तो आप जब इसको स्केल से मेजर करेंगे तो आप इंटरसेक्शन पॉइंट भी निकाल सकते हो। ठीक है, तो अब देखिए तीनों पे इक्वल्स टू है, तीनों लाइन पे इक्वल्स टू है, तो ये जो बॉर्डर लाइंस हैं इनको भी आप डार्क करेंगे, इनको भी आप डार्क करेंगे, तो ये आपका सॉल्यूशन हो जाएगा इस केस में।
तो ये सर चाहे दो लाइन हो, चाहे तीन लाइन हो, चाहे चार लाइन हो, एक एक करके आपको लाइनें पहले बनानी है, फिर उनका रीजन आपको डिसाइड करना है और फिर देखना है कि कॉमन रीजन कौन सा आ रहा है, उसको आपको डिफरेंट कलर से करना है। ये है solution of linear inequation in two variable, मतलब एक से जब ज्यादा वेरिएबल आ जाते हैं। आशा करता हूं सब समझ में आ रहा होगा। मैंने एकदम सिंपल मेथड भी बता दी है कि कैसे आप लाइन का इक्वेशन ड्रॉ कर सकते हो। पूरी स्क्रीन आप देख सकते हैं, बार बार हम सेम चीजें कर रहे हैं, ऐसा नहीं है कि कुछ डिफरेंट कर रहे हैं, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन और करते हैं। अब यहाँ पे 1, 2, 3 और ये 4, 4 आ गया सर। अब आपको आ गया 4 लाइन। Y greater than 0 का मतलब है सर उसके नीचे हमें देखना ही नहीं है, ठीक है। तो यानी कि सिर्फ आप ऊपर का ही पोर्शन आपको चाहिए, इस तरीके से हम कर लेते हैं, सिर्फ ऊपर का ही पोर्शन हमें चाहिए, क्योंकि y greater than 0 इसका मतलब क्या हुआ, y sir 0 से बड़ा होना चाहिए, सर 0 के डाउन ही, तो आपको सिर्फ ऊपर का वैल्यू देखना है, तो इसको प्लॉट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये तो ऊपर का ही चाहिए, इसका मतलब है कि ऊपर का चाहिए। अब ये वाली लाइन क्या है, x minus y equals to 0, यानी कि x equals to y, तो आपकी सर ये वाली स्ट्रेट लाइन हो जाएगी, ये वाली स्ट्रेट लाइन हो जाएगी। अब कुछ बच्चे बोलेंगे सर यहीं पे रीजन भी निकाल लेते हैं। हाँ आप निकाल सकते हो, कोई भी एक पॉइंट ले लो, 1, 0 ले लो इस साइड वाला, तो 1 माइनस 0 लेस देन 0 नहीं होता सर, यानी कि इसके ऊपर का रीजन आपको चाहिए, इसके ऊपर का रीजन आपको चाहिए, ये वाला रीजन हमें नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये दो हो गए। अब ये वाली लाइन बची, एक एक करके इनको सॉल्व करेंगे। सबसे पहले x plus y equals to 1, तो सर x 0 y 1 y 0 तो x 1। अच्छा सर हमने 1, 0 बनाया ही था, यहाँ पे 0, 1, तो इन दोनों को ज्वाइन किया तो इस तरीके से आपकी लाइन बन जाएगी। अब sir 0, 0, sir 0 plus 0 greater than 1 नहीं होता, यानी कि मुझे लाइन के उस साइड सॉल्यूशन चाहिए, लाइन के इस साइड मुझे सॉल्यूशन चाहिए। ये हो गया, मुझे नीचे तो जाना ही नहीं है, ऊपर ही देखना है, तो अभी तक ये वाला पार्ट हमारा बन रहा है कॉमन। अब तीसरी लाइन पे आते हैं, तीसरी लाइन पे आते हैं। चलो यहाँ पे मैं सॉल्व कर देता हूँ आप लोग के लिए। तीसरी line, x plus 2y equals to 10। X को 0 किया तो y 5 हुआ, y को 0 किया तो x 10 हुआ। सर एक पॉइंट हो जाएगा 10, 0, थोड़ा एक्सट्रीम पे रख लिया, और एक पॉइंट हो जाएगा 0, 5। चलिए अब इसको इससे ज्वाइन करना है, ऐसे ये बनेगा। अब सर 0 डालो तो sir 0 plus 0 is less than 10, correct, यानी कि इसके नीचे, मतलब इसके नीचे। अब देखिए कॉमन सॉल्यूशन कौन सा आ रहा है। अब हमें देखना है कि कॉमन सॉल्यूशन कौन सा आ रहा है। यहां पे भी था ये, ठीक है, पर इसके हमें ऊपर चाहिए, इस लाइन के इस साइड चाहिए, इस लाइन के इस साइड चाहिए, ठीक है, और इस लाइन के इस साइड। तो ये वाला पोर्शन तो हो नहीं सकता, तो सर ये वाला पोर्शन आपका बन रहा है, ये वाला, यानी कि ये वाला। तो आप इसको शेडो अप करेंगे, मतलब शेड करेंगे, ये आपका पोर्शन बनेगा। तो y equals to x से कम, उससे ज्यादा, इस वाली लाइन से ज्यादा और इस वाली लाइन से कम, और y ऊपर, ये आपका बनेगा। ये ऑब्वियसली कहीं ना कहीं जाके मीट करेंगे, या नीचे या ऊपर, पर ये आपका आंसर बन जाएगा। और आप देख सकते हैं सबके अंदर इक्वल्स टू है, तो हम ये जो लाइंस हैं इनको भी आप सॉल्यूशन में लेंगे, भूलना नहीं है बेटा, टीचर इस सब के लिए भी एक एक मार्क्स कट कर सकते हैं। तो जहां पे इक्वल्स है वो वाली लाइन को आप शेड अप करेंगे, जहां पे इक्वल्स टू नहीं है उसमें आप शेड नहीं करेंगे। देख लीजिए सर, अब 4 आई थी वैल्यूज, फिर भी मेथड सेम था, एक एक करके हमने लाइन बनाई, वो लाइन बनाने के बाद हमने उसको शेड आउट किया, ठीक है। तो जब आप अच्छे से क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए देखेंगे तो आपको ऐसे मिक्सचर नहीं दिखेगा, आपको प्रॉपरली समझ में आ जाएगा। बस याद रखना है कि अगर इक्वल्स टू है तो लाइन को भी आपको इंक्लूड करना है, लाइन को भी आप ड्रॉ करेंगे। तो मैं ये बोलूंगा बेटा रफ में बनाने के बाद तो आपको पता चल जाएगा नेचर क्या आ रहा है, तुरंत आप उसको फेयर अप पे पॉइंट्स आपको दिए रहेंगे, पॉइंट्स बनाइएगा, स्केल से लाइन खींचिएगा, आपका परफेक्ट रीजन बन जाएगा, परफेक्ट रीजन बन जाएगा। ठीक है, क्लियर है। तो इस तरीके से हमने सिंगल वेरिएबल भी देखा, टू वेरिएबल्स भी देखा, सब कुछ प्रॉपरली हमने देखा, कैसे सॉल्व करते हैं, कैसे उसको इजी तरीके से करना है, मैंने सब कुछ बता दिया। ठीक है, इतना आप कर लोगे बेटा, फुल आउट ऑफ फुल आपके इस चैप्टर में तो जरूर आ जाएंगे। अब आपके होमवर्क के लिए मैंने ज्यादा नहीं, आप ये 2-3 सवाल भी आप कर लोगे, प्लस जितना आपने किया मोर देन एनफ है, इससे ज्यादा इसको टाइम देने की जरूरत नहीं है। तो आप इसको देख सकते हैं, फोटो ले सकते हैं, आप अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है। तो ये था आपका linear inequalities. आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा, कहीं पे भी दिक्कत नहीं आई होगी। अगली क्लास में मिलेंगे दूसरे चैप्टर के साथ, तब तक सॉल्व करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। pw की पूरी टीम आपके साथ है। Thank you.